नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope तो सब बढ़िया होंगे। My self Varun Jain and स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करनी थी टू CA Intermediate स्टूडेंट्स, जिन लोगों के Group 2 के एग्जाम्स ड्यू हैं इन नवंबर 2020 और मई 2021 में। जो स्टूडेंट्स CA Intermediate के Group 2 के एग्जाम्स नवंबर 2020 में या मई 2021 में लिखने वाले हैं, उन लोगों के लिए हमने Group 2 के Advanced Accounting की क्लासेस को स्टार्ट किया है। ये उसकी कुछ इंफॉर्मेशन है। एडमिशंस ओपन है जी, Group 2 <clears throat> CA Intermediate Group 2 November 2020 and May 2021 advance accounting. Google drive mode पे ये क्लासेस रहेंगी। साथ साथ इसमें स्पेशल फीचर क्या रहेगा जी, हम Live Online क्लासेस भी कंडक्ट करने जा रहे हैं on Zoom platform. Google drive classes के साथ साथ मैं बीच बीच में आपके लाइव सेशंस भी लेता रहूंगा ऑन जूम प्लेटफॉर्म। ये बहुत ही एक अच्छा फीचर है। साथ में हम आप लोगों को डाउनलोडेबल ई बुक प्रोवाइड करेंगे। वो ई बुक होगी जो आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट निकाल सकते हैं और पढ़ सकते हैं। फीस हमने कुछ ज्यादा नहीं रखी है, 8500 रुपीज की हमने इसमें फीस रखी है फॉर your Advanced Accounting. और इसमें हमने फीचर क्या डाला है कि आप दो इंस्टॉलमेंट में अपनी फीस को पे कर सकते हो। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको पहले पूरी फीस देनी है जी, दो इंस्टॉलमेंट में आप फीस को पे कर सकते हो। और अगर कोई स्पेशल बच्चा होगा जो रिक्वेस्ट करेगा, जो अपनी कंडीशन बताएगा, अगर कोई दिक्कत है तो आप तीन इंस्टॉलमेंट में भी फीस पे कर सकते हो। क्योंकि सर मैं समझ सकता हूं इस समय हो सकता है कि आप लोगों का हाथ थोड़ा टाइट हो, तो फीस पे कर पाना थोड़ी सी डिफिकल्ट प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं आप लोगों को तीन इंस्टॉलमेंट्स की भी रिलैक्सेशन देने के लिए तैयार हूं, लेकिन जेन्युइन प्रॉब्लम उस चीज के लिए होनी चाहिए। ठीक है जी। अब इसके क्लासेस के स्पेशल फीचर्स क्या रहेंगे तो मैं उसके बारे में आपसे डिस्कस करूंगा। देखो जी, सबसे पहली चीज तो 100% कंसेप्चुअल क्लैरिटी, पूरी की पूरी आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी मिलेगी 100%। ये सब्जेक्ट इतना इंटरेस्टिंग है, आपको पूरी 100% कंसेप्चुअल क्लैरिटी मिलेगी। दूसरी चीज, डाउनलोडेबल आपको ई बुक मिलेगी, ई बुक आपको मिलेगी, वो आप डाउनलोड करके चल सकते हो। तीसरी चीज, व्यूज, मैं कोई व्यूज नहीं रख रहा इन लेक्चर्स में, unlimited views, but lectures will be valid till your attempt. आप एक ही लेक्चर को कितनी भी बार देखो, कोई व्यू की लिमिटेशन नहीं है, लेकिन वैलिडिटी रहेगी आपकी टिल योर अटेम्प्ट। ठीक है जी, अटेम्प्ट के बाद वो लेक्चर्स आप लोगों के रिमूव हो जाएंगे, तो lectures will be valid till your attempt. उसके बाद सबसे बेहतरीन जो मुझे फीचर लगा कि सर वीडियो लेक्चर्स तो हैं, Google drive पे लेक्चर्स आप लोगों को मिलेंगे, साथ साथ मैं आप लोगों के साथ लाइव भी आता रहूंगा, जूम प्लेटफॉर्म पे मैं आप लोगों के लाइव सेशन भी लेता रहूंगा। ये किस तरीके से होंगे आपको थोड़ा बहुत बता देता हूं। फॉर एग्जाम्पल हमने तीन चार चैप्टर कवर कर लिए, तो तीन चार चैप्टर के लिए मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट कर लूंगा जिसमें बच्चे एडमिशन लेंगे, मैं उनको उसमें ऐड करता चला जाऊंगा। तो वैसे तो एडमिशन स्टार्ट है तो आप लोग अभी भी एडमिशन ले सकते हैं। तो जैसे जैसे एडमिशन आएंगे उसके बाद हम एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट कर लेंगे और व्हाट्सएप ग्रुप में मैं आपसे इंटरेक्शन करता चला जाऊंगा। तो तीन चैप्टर फॉर एग्जांपल मैंने करवा दिए, उसके बाद हम तीन चैप्टर के बाद एक डाउट सेशन या एक डिस्कशन सेशन या एक रिवीजन सेशन या एक क्यू एंड ए सेशन के फॉर्म में जूम प्लेटफॉर्म पे कंडक्ट किया करेंगे। एक बहुत अच्छा मीडियम रहेगा सो that मुझे ये पता लग जाएगा कि आप लोगों की प्रिपरेशन किस हिसाब से चल रही है, आप लोग टाइमली मुझसे इंटरेक्ट करते रहोगे। तो ये हम एग्जाम तक ऐसे सेशंस करते चले जाएंगे। तो मुझे एक पर्सनली अच्छा लगा कि ये फीचर्स मुझे करना चाहिए, तो ये फीचर मैं आप लोगों के साथ करके चलूंगा। सारे के सारे इंस्टीट्यूट के मटेरियल की कवरेज होगी, चाहे इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल हो, चाहे इंस्टीट्यूट के आरटीपीज हो, चाहे मॉक टेस्ट पेपर हो, चाहे पास्ट एग्जाम्स हो, जो मैं बुक आपको प्रोवाइड करूंगा उसमें सारे क्वेश्चंस कवर्ड होंगे, सारी कवरेज मैं लेके चलूंगा। साथ साथ मैं इंस्टीट्यूट का मटेरियल भी आपको रेफर कराता रहूंगा और जो भी आपके एग्जाम से पहले आरटीपी आएगा वो आरटीपी भी मैं आपको सॉल्व कराऊंगा। अब क्लासेस खत्म होने के बाद भी मैं यूट्यूब फॉर्म में जिस भी तरीके से वो मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, मैं आपको पूरा हंड्रेड परसेंट कवरेज देके चलूंगा ऑफ द इंस्टीट्यूट मटेरियल, क्योंकि सर इंस्टीट्यूट मटेरियल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उससे क्वेश्चंस एज इट इज आ जाते हैं, वो करना बहुत जरूरी हो जाता है। तीसरी चीज, टॉपिक्स को जो हम समझते हैं, मेरी ये खासियत रहती है कि मैं टॉपिक को जब समझाता हूं तो मैं रियल लाइफ के एग्जांपल, कुछ डेमो आपको देकर या कुछ रियल लाइफ से सिचुएशन को रिलेट करके, केस को रिलेट करके वो समझाता हूं। उसी तरीके से आप कंसेप्ट को समझते चलेंगे। प्रॉपरली मैं टेस्ट सीरीज भी लूंगा भाई, कुछ चैप्टर कराने के बाद मैं आपको टेस्ट भी कंडक्ट कराया करूंगा, वो टेस्ट का भी सिस्टम मैं आपको बता दूंगा। वो क्लासेस जब स्टार्ट होंगी then I will inform about the test, तो रेगुलर आपकी टेस्ट सीरीज भी रहेगी। कंप्लीट चैट सपोर्ट रहेगा, आप मुझसे जब मर्जी व्हाट्सएप पे चैट कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरी हो उसको रिजॉल्व कर सकते हैं। और सबसे मेन चीज, आपका जो भी डाउट होगा वो विद इन 24 आवर्स मैं रिजॉल्व कर दूंगा। ठीक है जी, 24 आवर्स, 24 घंटे के अंदर अंदर मैं आप लोगों का डाउट भी रिजॉल्व करके चलूंगा। ठीक है जी, तो ये हमारे कुछ फीचर्स हैं अबाउट आवर सब्जेक्ट। फीस मैंने ज्यादा नहीं रखी, अगेन 8500 की फीस है, दो इंस्टॉलमेंट्स में आप पे कर सकते हो, और अगर स्पेशल केस होगा तो I can allow 3 installments also. Classes will begin from six July, 6 जुलाई से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। और अगर आप ऑल्टरनेट डेज पे भी क्लासेस ले रहे हैं तो you will be able to complete your course till September end और अक्टूबर फर्स्ट वीक। सितंबर एंड या अक्टूबर फर्स्ट वीक तक आप लोगों का कोर्स भी पूरा हो जाएगा।
ठीक है जी, तो ये हमारे कुछ इस सब्जेक्ट के फीचर्स हैं। अच्छा, एक चीज इसमें आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, ये Google ड्राइव पे आपको लेक्चर्स मिलेंगे और Google ड्राइव पे आपको व्यू का ऑप्शन मिलेगा। You can view the lectures. आपको इंटरनेट कनेक्शन की बस रिक्वायरमेंट होगी और इंटरनेट कनेक्शन आज के टाइम में सबके पास जियो का नेटवर्क है या इंटरनेट कनेक्शन की कोई ऐसा चार्ज कोई दिक्कत आती नहीं है, तो आप <clears throat> लेक्चर्स को Google ड्राइव पर जाके देख सकते हो। वो आपके लिए हमेशा ओपन रहेंगे टिल योर अटेम्प्ट। उसमें कोई व्यू की लिमिटेशन नहीं है, अनलिमिटेड व्यूज, लेकिन validity will be till your attempt. ठीक है जी, ये मेरी कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं। तो अगर आपको कोई भी और इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मुझे मेरे नंबर पे Whatsapp कर सकते हैं, मुझे ईमेल कर सकते हैं और पीछे मैंने कुछ लिंक्स दे रखे हैं उनको भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये तो थी मेरी बात। एक चीज हमने और इसमें ऐड करी है जी, ये देखिए जी, हमने Advanced Accounting के साथ साथ FM ECO की भी क्लासेस स्टार्ट करी हैं। बिल्कुल सेम मैनर में रहेंगी, जैसे मैंने अपने फीचर्स बताए वही FM ECO के भी रहेंगे। FM ECO के लिए हमारे सर है जी ऋषभ जैन सर पढ़ाएंगे। He is great faculty, 10 साल का इनका टीचिंग एक्सपीरियंस है and by qualification he is a equity research analyst. वो बहुत अच्छी पोस्ट होल्ड करके चलते हैं, Equity Research Analyst, उनका वेरी वास्ट एक्सपीरियंस है उस एरिया में और पिछले 10 साल से ये CA Intermediate में FM ECO और CA फाइनल लेवल पे एसएफएम का पेपर पढ़ा रहे हैं। तो he is a very great faculty, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। और अगर आप ये दोनों क्लासेस खरीदते हो तो उनके लिए, उस चीज के लिए मैंने स्पेशल फीचर क्या निकाला है कि फीस अब आपकी 17,000, देखो दोनों की 85 8500 की क्लास है तो 17,000 की फीस ना रखे, कॉम्बो में अगर आप लेते हो तो फीस विल बी ओनली 15,000, सिर्फ 15,000 की फीस है। अगेन वही फीचर, आप दो इंस्टॉलमेंट में पैसा पे, फीस को पे कर सकते हो। ठीक है जी, सेम ऋषभ सर की भी रहेंगी सर, Google ड्राइव लिंक्स पे क्लासेस रहेंगी, साथ साथ वो भी आपके साथ Live Online सेशन कंडक्ट करते रहेंगे और उनकी भी आपको डाउनलोडेबल ई बुक प्रोवाइड हो जाएगी। तो कोई भी अगर आपको इंफॉर्मेशन एडिशनल चाहिए हो तो मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, my number is 9717175748, इस पे आप मुझे Whatsapp कर सकते हो। Email ID is ca varunjain91@gmail.com, आप मुझे इस ईमेल आईडी पे भी अपना ईमेल सेंड कर सकते हो। कोई दिक्कत नहीं है सर, जब मर्जी आप मुझसे डिस्कस करो, फोन करो, Whatsapp करो, I will give your complete information. वैसे मैंने सारी इंफॉर्मेशन यहां पर आपको बता दी है। अब मैं आप लोगों के साथ एक Demo Lecture भी शेयर करना चाहूंगा अपना, कि मैं किस हिसाब से पढ़ाऊंगा। अच्छा देखिए जी, Demo Lecture में मैं एक टॉपिक उठाऊंगा, जैसे मैंने एक टॉपिक पिक किया है लिक्विडेशन ऑफ कंपनीज, उसका एक ओवरव्यू मैं आप लोगों के साथ दूंगा कि वो चैप्टर क्या कहता है। ऐसा नहीं है कि मैं उस चैप्टर में आपको बहुत कुछ समझा दूंगा, ज्यादा बड़ा वो लेक्चर नहीं होगा, क्योंकि सिर्फ उसमें आपको ये जानना है कि मेरा पढ़ाया हुआ क्या आप लोगों को समझ में आता है या नहीं आता है।
ऋषभ सर के भी Demo Lecture का लिंक मैं ऊपर आई बटन में आप लोग को दे दूंगा, आप वहां से व्यू कर सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको मैं उनके Demo Lecture का लिंक दे दूंगा, आप उनका लेक्चर भी व्यू कर सकते हैं। ठीक है जी, ये दोनों सर फ्लायर्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अटैच करके दूंगा, आप डिस्क्रिप्शन से ये डाउनलोड करके इंफॉर्मेशन को ले सकते हैं। तो अब मैं आपको Demo Lecture दिखाता हूं। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखिएगा, जो Demo Lecture है it is not a replacement of your regular lecture. जो रेगुलर लेक्चर रहेगा सर उसमें तो ये वाला टॉपिक अगेन मैं प्रॉपर मैनर में कराऊंगा। Demo Lecture एक अलग है, सिर्फ समझाने के लिए कि मैं किस तरीके से पढ़ाता हूं। तो जाइएगा मत, पूरी वीडियो को अच्छे से देखिएगा तभी डिसीजन लीजिएगा। तो Demo Lecture मैं आप लोगों के साथ प्ले करने जा रहा हूं, तो Demo Lecture को आप देखिए और अपना डिसीजन लीजिए। और सर जल्दी से जल्दी इस कोर्स में एडमिशन करा लीजिए, चाहे आपको Advanced Accounting पढ़नी है या आपको दोनों सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, जो भी आपको पढ़ना है तो जल्दी से जल्दी एडमिशन करा लीजिए। 6 जुलाई से हमारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। तो I hope ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप ये इंफॉर्मेशन को पास ऑन कर दोगे। ठीक है जी, तो let's start with the Demo Lecture. चलिए जी, हाँ जी, तो topic for our Demo Lecture is liquidation of companies. आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है and very very interesting topic. बहुत सिंपल सा टॉपिक है लिक्विडेशन ऑफ कंपनीज। अब देखो, आपने ये लिक्विडेशन टर्म कई बार सुनी होगी, जनरली न्यूज़पेपर वगैरह में सुना होगा आपने, न्यूज़पेपर वगैरह में लिक्विडेशन टर्म कई बार सुनी होगी। आजकल न्यूज आती रहती है कि भाई ये कंपनी लिक्विडेट होगी, ये कंपनी लिक्विडेट होगी, एक्स वाई जेड लिक्विडेट होगी, कई सारे बैंक लिक्विडेट हो जाते हैं। ये सारी टर्म्स आप जनरली सुनते चले जाते हो। साथ साथ हमने ये टर्म्स किसके कंटेक्स्ट में सीखी है सर? लिक्विडेशन टर्म सीखी है हमने, सुनी है। एक टर्म हमने सुनी है वाइंडिंग अप और एक टर्म हमने सुनी है डिसोल्यूशन। I hope ये तीन टर्म आप लोगों ने सुनी होगी, मतलब नहीं पता कोई बात नहीं, लेकिन आपने सुनी जरूर होगी कि किसी कंपनी का लिक्विडेशन प्रोसेस चालू हो गया, कोई कंपनी वाइंड अप हो गई है, डिसोल्यूशन वर्ड हो गया। डिसोल्यूशन तो आपने एक चैप्टर भी पढ़ा होगा अपनी ट्वेल्थ क्लास में या बीकॉम वगैरह में भी ये चैप्टर पढ़ा होगा डिसोल्यूशन। अब बात आता है सर इन तीनों में फर्क क्या है, ये लिक्विडेशन, वाइंडिंग अप और डिसोल्यूशन में एक फर्क क्या है। देखो बच्चा, लिक्विडेशन क्या होता है? Liquidation is a process. Liquidation एक प्रोसेस है, रातों रात होने वाला काम नहीं है लिक्विडेशन। लिक्विडेशन एक प्रोसेस है। मान लो एक कंपनी बंद होना चाहती है, एक कंपनी बंद होना चाहती है, तो बंद होना कोई रातों रात काम नहीं है। बंद होने का एक सिस्टमैटिक प्रोसेस है। एक प्रोसेस के थ्रू क्या होगा, कंपनी को बंद किया जाएगा। और जब कंपनी का वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तब कंपनी को ऑर्डर मिल जाता है from the court to get wind up. तब कंपनी क्या हो जाती है, वाइंड अप हो जाती है। तो लिक्विडेशन क्या बोला मैंने, liquidation is the process of winding up of the company. Company को वाइंड अप होने का जो प्रोसेस है उसको हम क्या बोलते हैं, लिक्विडेशन।
देखो जनरली कंपनी की हालत होती है कई बार खराब और कंपनी चाहती है कि वो बंद हो जाए। बंद होने का मतलब क्या हुआ, कंपनी की जो भी बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में कंपनी के क्या क्या होंगे सर, यहां पर एसेट्स होंगे, यहां पर कंपनी की कैपिटल होगी, शेयर कैपिटल वगैरह होगी, यहां पर लायबिलिटीज होगी। तो कंपनी अपनी इस बैलेंस शीट को खाली करना चाहती है। खाली करने का मतलब क्या हुआ, कंपनी अपने सारे असेट्स को बेच देगी, सेल कर देगी और कंपनी अपनी जितनी भी लायबिलिटीज है इनको पे ऑफ कर देगी और जो भी पैसा बचेगा वो कैपिटल को पे करने में लगा जाएगा, मतलब वो ओनर्स को पे कर दिया जाएगा। तो ये जो एक पूरा प्रोसेस है, अब ये प्रोसेस होने में टाइम लगता है, इसमें सालों साल लग जाते हैं, महीने लग जाते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस क्या कहलाता है हमारा, लिक्विडेशन कहलाता है। और जब कंपनी की बैलेंस शीट बिल्कुल खाली हो जाती है, जीरो हो जाती है, then that company is ordered by court to get wind up. उसके बाद कंपनी क्या हो जाती है, वाइंड अप हो जाती है। तो मैं कह सकता हूं वाइंड अप क्या हुआ सर, बंद होने को मैं क्या बोलूंगा, वाइंडिंग अप बोलता हूं। तो liquidation means it is a process और वाइंडिंग अप का मतलब क्या होता है, कंपनी हो गई है जी बंद। ठीक है जी, तो I hope ये दो टर्म आपको क्लियर हुई होगी। अब बात आती है सर, हमने एक टर्म सुनी है डिसोल्यूशन। वो डिसोल्यूशन क्या है? देखो डिसोल्यूशन भी लिक्विडेशन और वाइंडिंग अप है, लेकिन ये जनरली टर्म यूज होती है for partnership firms and LLPs. जो भी एलएलपीज हैं और पार्टनरशिप फर्म्स हैं उनके लिए जो टर्म यूज होती है that is your dissolution. देखो आज के Demo Lecture में मैं आपको कोई लिक्विडेशन के क्वेश्चंस पे नहीं लेके जा रहा, एक इसका एक छोटा सा ओवरव्यू लूंगा। तो यहां से इस लेक्चर से आपको देखना क्या है, इस लेक्चर से आपको ये देखना है कि are you comfortable with me, क्या आपको मेरा पढ़ाने का तरीका समझ में आ रहा है, जिस तरीके से मैं आपको एग्जांपल देके पढ़ा रहा हूं या समझा रहा हूं, क्या आपको वो चीज समझ में आ रही है? प्लस क्या आपको एक स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है कि मैं किस तरीके से आपको पढ़ाऊंगा? यहां पर मैं कोई क्वेश्चन नहीं डिस्कस करूंगा, आपको सिर्फ ये समझना है कि सर किस तरीके से पढ़ाते हैं। ठीक है जी, तो डिसोल्यूशन का मतलब क्या हुआ, डिसोल्यूशन भी लिक्विडेशन ऑफ वाइंडिंग अप है, लेकिन ये टर्म जनरली यूज होती है in case of partnership firm और एलएलपीज। सर आपने एक टर्म बोली अभी कि लिक्विडेशन एक प्रोसेस है। देखो आप लोगों ने कंपनी लॉ में कंपनी के फीचर्स पढ़े होंगे कि कंपनी के फीचर में एक टर्म आती है, कंपनी के फीचर में एक टर्म आती है, आपने कई बार सुनी होगी, company is a artificial legal person. Artificial legal person. मुझे सोच के बताओ कि सर इसका मतलब क्या हुआ, what do you mean by artificial legal person. देखो जी, कंपनी एक पर्सन है, कंपनी क्या है, एक पर्सन है, लेकिन वो पर्सन नेचुरल नहीं है, वो क्या है, एक आर्टिफिशियल पर्सन है जिसका जन्म कैसे हुआ है, एक लीगल प्रोसेस हुआ है। अगर मैं कंपनी की बात करूं तो कंपनी का जन्म कैसे हुआ है, कंपनी का जन्म हुआ है through incorporation under section 9 of the companies act 2013।
कंपनीज एक्ट 2013 में कंपनी के इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस डिफाइंड है कि किस तरीके से कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया जाएगा। सर अगर इनकॉर्पोरेशन का प्रोसेस डिफाइंड है तो कंपनी के बंद होने का भी प्रोसेस डिफाइंड होगा। तो वो बंद होने का प्रोसेस कहां पर है जी? लिक्विडेशन चैप्टर में। अगर आप कंपनीज एक्ट उठाओगे तो लिक्विडेशन का चैप्टर है, वहां पर कंपनी के बंद होने का प्रोसीजर बताया गया है। कंपनी जो कि गवर्न करी जाती है थ्रू कंपनीज एक्ट 2013, तो कंपनी को क्या बोला जाता है? It is a artificial legal person. वो एक पर्सन तो है लेकिन वो क्या है, एक नेचुरल पर्सन ही है, वो एक लीगल पर्सन है because it is governed by a act that is known as companies act 2013। ठीक है जी। अच्छा, एक छोटी सी चीज मैं आपको बताऊं कि Advanced Accounting, इसमें आपके कंपनी Accounts के टॉपिक है ज्यादा, तो आपको मैं कई बार यूज करूंगा टर्म कंपनीज एक्ट 2013, क्योंकि आप लोगों ने ग्रुप वन में लॉ में कंपनीज एक्ट 2013 अच्छे से पढ़ा हुआ है। तो कंपनीज एक्ट 2013 के हम कई सारे प्रोविजन को यहां पर डिस्कस करेंगे। अब कुछ प्रोविजंस आपने अभी नहीं पढ़े होंगे, वो आप CA फाइनल में जाके पढ़ोगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे लिक्विडेशन का चैप्टर है, ये अभी आप लोगों ने कंपनी लॉ में नहीं पढ़ा होगा, ये आप CA फाइनल में पढ़ोगे। क्यों? क्योंकि सर इसका सेक्शन लगता है 270। अगर मैं कंपनी लॉ के प्रोविजंस की बात करूं तो सेक्शन 270 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 ये अप्लाई होता है इन केस ऑफ लिक्विडेशन। और साथ साथ ही एक नया कानून आ गया हमारे देश में, that is known as insolvency and bankruptcy code. ये भी आप लोग CA फाइनल में जाके पढ़ोगे, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016। तो ये दो लॉ लगते हैं in case of liquidation of company. Company को बंद करने में इन दो, एक सेक्शन 270 और इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, इनका बहुत बड़ा रोल होता है। देखो पहले इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड नहीं होता था। सर मैं ज्यादा डिटेल में तो नहीं जाऊंगा क्योंकि ये फाइनल लेवल का टॉपिक है, लेकिन स्टिल मैं आपको बताऊंगा कि ये लॉ लाया क्यों गया, आईबीसी क्यों लाया गया। आईबीसी लाने के पीछे एक कारण था। पहले क्या होता था, कंपनी अपनी मर्जी से अपने आप को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर देती थी और सेफ हो जाती थी। कंपनी क्या करती थी, देखो कंपनी क्या है, एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, उसके ओनर्स अलग है, कंपनी अलग है। तो कंपनी क्या करती थी, एक बड़ी आसानी से मेजर लेती थी और कहती थी कि भैया मैं हो गई हूं इंसॉल्वेंट, और कंपनी को कोर्ट से इंसॉल्वेंसी का ऑर्डर मिल जाता था और कंपनी को फिर उसके बाद अपने डेट्स को रिचार्ज करने की, पे ऑफ करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, जितना कोर्ट ऑर्डर देती थी वो सब फॉलो करने के बाद। लेकिन इस चीज की वजह से लोगों का नुकसान होने लग गया। अब देखो बेचारे क्रेडिटर्स हैं, बैंक्स हैं, उनके सब, उनके तो पैसे फंसने लगे, ऐसे तो कंपनी को कोई भी उधार नहीं देगा, कोई भी लोन नहीं देगा। तो इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक लॉ लेके आई, that is known as insolvency and bankruptcy code. इस लॉ को लाने का रीजन यही था कि हम ये देख पाए कि कौन सी कंपनी इंसॉल्वेंट होने के लायक है। भाई कहीं ऐसा तो नहीं कंपनी जान के अपने आप को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर करा रही है, क्योंकि अगर जान के अगर इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कराया जा रहा है तो that is wrong.
तो इस चीज को रोकने के लिए आईबीसी को लाया गया। तो जब भी कंपनी लिक्विडेशन करना चाहती है, लिक्विडेशन का प्रोसेस चालू होता है, तो आईबीसी को भी साथ में फॉलो किया जाता है और साथ साथ section 270 of the company act 2013 तो है ही। ठीक है जी, चलो अब बात आती है सर लिक्विडेशन किस किस तरीके की होती है। देखो लिक्विडेशन दो तरीके की होती है, एक होती है सर वॉलेंट्री लिक्विडेशन और एक होती है कंपल्सरी लिक्विडेशन। वॉलेंट्री लिक्विडेशन और कंपल्सरी, आपको कुछ नहीं लिखना, सिर्फ आप सुनते चलो, सुनते चलो और सुनते चलो, कुछ नहीं लिखना, सिर्फ ये सुन लो कि मैं क्या बता रहा हूं, आपको वो समझ में आनी चाहिए वो चीजें। वॉलेंट्री लिक्विडेशन, जैसे कि टर्म बता रही है वॉलेंट्री, वॉलेंट्री मतलब अपनी मर्जी से, कंपनी अपनी मर्जी से ही बंद होना चाहती है, कंपनी अपनी मर्जी से बंद होना चाहती है। सर क्या अपनी मर्जी से बंद हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है। अगर कंपनी को ऐसा लगता है कि मेरे लॉसेस बहुत सारे हो रहे हैं, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं अपने क्रेडिटर्स को पे ऑफ कर दूं, तो कंपनी अपने आप को बंद करवा देगी, तो वो लिक्विडेशन हो जाएगा। किस टाइप का? वॉलेंट्री नेचर का लिक्विडेशन हो जाएगा। आईबीसी को तो फॉलो करना पड़ेगा, आईबीसी के कानून को तो फॉलो करना पड़ेगा। और उसके बाद आता है हमारा compulsory liquidation. Compulsory liquidation generally creditors, debenture holders, banks, ये सब क्या होते हैं, अगर इनको लगता है कि कंपनीज इनके पैसे पे नहीं कर रही है, ना तो कंपनी क्रेडिटर को पैसे पे करी, ना डिबेंचर होल्डर्स को पैसे पे करी, ना बैंक्स के पैसे पे करी, तो ये लोग जाकर कोर्ट में अप्लाई कर सकते हैं for liquidation of the company. Example के तौर पे मान लो, मान लो एक पर्सन है मिस्टर एक्स, जो कि क्रेडिटर है, जो कि क्रेडिटर है किसका, एक्स वाई जेड लिमिटेड का। अभी आपको लगेगा सर ये एक्स वाई जेड और एक्स सेम हो गया, तो इसका नाम चेंज करता हूं मैं। मान लो ये क्रेडिटर किसका है, एबीसी लिमिटेड का। एबीसी लिमिटेड को इस मिस्टर एक्स को 10 लाख रुपए पे करने हैं, लेकिन पिछले 2-3 साल हो गए एबीसी लिमिटेड मिस्टर एक्स को 10 लाख रुपए पे नहीं कर रही। अब मिस्टर एक्स के पास राइट आ जाता है कि वो जाए और कोर्ट में अप्लाई कर दे कि भैया इस कंपनी को बंद करा दो, इस कंपनी को बंद करा दो क्योंकि मेरा पैसा नहीं हो रहा। अब बात आती है कि सर क्या कोर्ट इतनी इजीली एक्स की बात मान लेगा? Answer is no. Court क्या बोलेगा कि आपके जैसे और भी लोग होने चाहिए भाई, जब तक मास में अप्लाई नहीं होगा किसी चीज के बारे में तो कोर्ट अलाउ नहीं करेगा। कोर्ट कहेगा कि आप तो एक पर्सन हो, आप अपने साथ एक ग्रुप ले आओ, सो that एक दबाव पड़ जाए, एक प्रेशर क्रिएट हो जाए कि हाँ इस कंपनी को बंद कराना मैंडेटरी हो गया है, तो वो क्या कहलाता है हमारा कंपल्सरी लिक्विडेशन कहलाता है। ठीक है जी, तो ये दो टर्म समझ में आती है, voluntary liquidation and compulsory liquidation. ठीक है जी, अब, अब एक सिचुएशन समझो। देखो ये कंपनी की बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में कैपिटल है, ये ले लेते हैं, बैलेंस शीट है रुपीज इन लैक्स, कैपिटल है 100, उसके बाद लाइबिलिटीज 200, उसके बाद एसेट्स हैं, हम्म, ले लेते हैं इसे, और लॉसेस, लॉसेस ले लेता हूं मैं 150, और एसेट्स कितने हो गए हमारे 200, 300, 150, इसको और बढ़ा देता हूँ 250, और इसको ले लेता हूँ 50। ठीक है, ये सिचुएशन है कंपनी की। I hope ये सिचुएशन आप समझ गए होंगे कि सर 100 की कैपिटल है, 200 की लायबिलिटी है, 50 के असेट है और 250 का लॉस है। 250 लैक्स का लॉस आ गया कंपनी के पास। अच्छा, आपको पता होगा बैलेंस शीट में कौन सा लॉस होता है? बैलेंस शीट में होता है हमारा एक्यूमुलेटेड लॉस। एक्यूमुलेटेड लॉस मतलब पिछला लॉस इकट्ठा हो होकर कितना हो गया जी, 250 लैक्स का लॉस हो गया। अब मुझे बताओ क्या कंपनी की हालत खराब है या नहीं है? आंसर is sir definitely खराब है। कैसे खराब है? देखो उसके पास तो सिर्फ 50 लाख के असेट है, लेकिन उसकी लायबिलिटी कितनी है? 200 लाख की है। मतलब उसके पास इतने एसेट्स नहीं है कि वो अपनी लायबिलिटीज को भी पे ऑफ कर पाए, अपनी लायबिलिटीज को भी पे ऑफ कर पाए। ऐसा आप कई बार हर किसी कंपनी की बैलेंस शीट में देख सकते हो। जैसे किंगफिशर की आप बैलेंस शीट उठाओगे ना तो आपको ऐसी ही कुछ सिचुएशन देखने को मिलेगी। किंगफिशर के पास इतने भयंकर लॉसेस हो गए थे कि उसके एसेट्स इतने नहीं थे कि वो अपनी लायबिलिटीज को पे ऑफ कर पाए, तो इसलिए किंगफिशर का सर क्या हुआ, दिवालिया निकलना शुरू हो गया। अब <clears throat> यहां पर इस केस में कंपनी के पास अपने आप को ठीक करने के, कंपनी को अपने आप को ठीक करने के तीन ऑप्शन अवेलेबल है। क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है? पहला ऑप्शन आता है sir internal reconstruction. Internal reconstruction, internal reconstruction का मतलब क्या हुआ? जैसे कि टर्म बता रही है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का मतलब होता है ठीक करना, और इंटरनल मतलब होता है अंदरूनी ठीक करना। मतलब कंपनी अपने आप को अंदर से ही ठीक कर ले। अंदर से ही ठीक करने का मतलब क्या हुआ? कंपनी अपने क्रेडिटर्स के साथ कुछ कॉम्प्रोमाइज एंड अरेंजमेंट कर ले। कॉम्प्रोमाइज अरेंजमेंट मतलब कंपनी ने क्रेडिटर्स को बुलाया और उनके साथ मीटिंग करी कि भैया मैं आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करती हूं कि आप अपनी आधी लायबिलिटी को फोरगो कर दो, आधी लायबिलिटी को क्या कर दो जी, फोरगो कर दो, छोड़ दो। हो सकता है क्रेडिटर्स मान जाए। कंपनी ने अपने डिबेंचर होल्डर्स को बुलाया कि भैया आप भी अपनी कुछ लायबिलिटी को फोरगो कर दो, हो सकता है डिबेंचर होल्डर्स मान जाए। कंपनी ने अपने इक्विटी होल्डर्स को बुलाया कि आप भी अपने कुछ शेयर कैपिटल को फोरगो कर दो। तो ऐसा करने से क्या होगा, कंपनी की स्थिति ठीक हो जाएगी, कंपनी की सिचुएशन क्या हो जाएगी सर, ठीक हो जाएगी। देखो यहां से अगर लायबिलिटी कम होने लग जाएगी, यहां से लायबिलिटी कम होने लग जाएगी तो कभी ना कभी जाके सिचुएशन क्या हो जाएगी कि हाँ एसेट्स इतने हो जाएंगे कि लायबिलिटीज को पे ऑफ कर देंगे। तो ये भी एक ठीक करने का प्रोसेस है, इसको हम बोलते हैं इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। तो ज्यादा आपको भी डिटेल में नहीं जाना क्योंकि ये आपका फुल फ्लेज चैप्टर है, ये आपका एक फुल फ्लेज चैप्टर है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, जहां पर हम यही सीखेंगे कि कंपनी अपने आप को अंदर से कैसे ठीक करती है।
ठीक है जी, तो एक ऑप्शन तो ये अवेलेबल होता है। Second option available is external reconstruction. External reconstruction, देखो रिकंस्ट्रक्शन अगेन मतलब ठीक होना, और एक्सटर्नल का मतलब क्या हुआ, किसी बाहर वाले बंदे की मदद लेके हमने अपने आप को ठीक किया। कंपनी ने किसी बाहर वाले पर्सन की मदद लेकर अपने आप को ठीक किया। जैसे कंपनी किसी के साथ होगी जी अमेलगमेट, क्या होगी जी, अमेलगमेट होगी। अमेलगमेट का मतलब क्या होता है, जब दो कंपनीज जुड़ के एक नई एंटिटी फॉर्म हो जाती है, that is known as amalgamation. मान लो एक कंपनी चल रही है एक्स लिमिटेड जिसकी हालत है खराब, एक कंपनी चल रही है ठीक ठाक कंपनी चल रही है वाई लिमिटेड। एक्स और वाई लिमिटेड बनकर मिल गई ही एक कंपनी बन गई एक्स वाई लिमिटेड। जैसे मारुति और सुजुकी, मारुति सुजुकी मिलके क्या बन गई, मारुति प्लस सुजुकी मिलके क्या बन गई जी, मारुति सुजुकी बन गई। तो वो क्या होता है जी, अमेलगमेशन। ये भी एक क्या होता है, एक हेल्पिंग हैंड होता है बाहर वाले की तरफ से। या फिर आपने कई बार टर्म सुनी होगी मर्जर्स, टेक ओवर्स, एब्जॉर्प्शन, मतलब एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को टेक ओवर कर लिया, एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को टेक ओवर कर लिया। जैसे वोडाफोन ने आइडिया को टेक ओवर कर लिया, क्या होता है जी, मर्जर टेक ओवर होता है। बैंक्स के सुने होंगे आपने कई बार मर्जर होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल केनरा बैंक में सिंडिकेट बैंक मर्ज हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा में विजया बैंक मर्ज हो गया, ऐसे कई सारे बैंक के मर्जर्स चलते रहते हैं। तो वो क्या होता है, देखो अगर मान लो किसी बैंक की हालत है खराब, जैसे अभी आपको पता है कि येस बैंक का स्कैम हुआ था, तो येस बैंक की सिचुएशन हो गई है खराब, तो येस बैंक को डेफिनेटली कोई ना कोई बैंक अपने साथ क्या करेगा, मर्ज कर लेगा। क्या करेगा जी, मर्ज करेगा। आई थिंक एचडीएफसी ने हेल्पिंग हैंड दिया भी है येस बैंक को कि मैं आपको अपने साथ ही क्या कर लेता हूं, जोड़ लेता हूं। तो ये क्या होता है, एक प्रोसेस होता है that is known as external reconstruction. Again ये सारी चीजें भी, ये सारी चीजें भी हम क्या पढ़ेंगे, एक चैप्टर के थ्रू पढ़ेंगे, एक चैप्टर के थ्रू पढ़ेंगे। ठीक है जी। तो एक होता है अपने आप को अंदर से ठीक करना और एक होता है किसी बाहर वाले की मदद लेकर ठीक करना। अगर मान लो सर ना तो हम अंदर से ठीक कर पा रहे, मतलब ना कोई क्रेडिटर तैयार हो रहा, ना डिबेंचर होल्डर तैयार हो रहा, ना कोई बाहर वाला बंदा हमें मदद के लिए हाथ दे रहा है, तो मैं क्या करूं? तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। फिर हम किस में जाएंगे जी, लिक्विडेशन में चले जाएंगे। फिर हम किस में चले जाएंगे, लिक्विडेशन में चले जाएंगे। तो ये चैप्टर हम अभी डिस्कस कर रहे हैं, ये चैप्टर भी हम करेंगे, ये आपके बाद के टॉपिक्स हैं। लेकिन लिक्विडेशन क्या होता है, जब आपको कोई मदद नहीं दे रहा तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने आप को बंद करना पड़ेगा। ऑब्वियस सी बात है भाई, एक घर है, एक घर की हो गई हालत खराब, या तो घर को अपने आप अंदर से ही ठीक कर लो या किसी बाहर वाले की मदद लेके अपने घर को ठीक कर लो। लेकिन अगर आपको लगता है कि भैया घर की ना तो अंदर से ठीक हो पा रहा, ना बाहर वाले कोई मदद कर रहा, तो सर ऑब्वियसली वो उस घर को छोड़ने का ही फायदा है।
बात समझ में आती है? बताइए जी, बात समझ में आती है? चलिए जी, तो ये आपका एक प्रोसेस होता है that is known as liquidation, जिस तरीके से हम काम करके चलते हैं। ठीक है जी। अब बात आता है सर कंपनी लिक्विडेशन के लिए अपने आप को अप्लाई कैसे करके चलेगी। हाँ जी, तो <clears throat> अब हम देखते हैं कि कंपनी लिक्विडेशन के प्रोसेस में देखो कंपनी को जाना पड़ेगा किसके पास, कोर्ट में जाना पड़ेगा। तो ये किस तरीके से काम करता है, क्या इसका प्रोसेस है, वो हमें देखते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि हमें इस चैप्टर में क्या-क्या टॉपिक्स करने हैं, टॉपिक्स टू बी कवर्ड। इस चैप्टर में आपको तीन टॉपिक सीखने हैं। पहला टॉपिक आता है जी statement of affairs, that is known as form 57। ये एक फॉर्म होता है 57, तो वो फॉर्म 57 आपको बनाना पड़ेगा। कंपनी के कोर्ट रूल्स होते हैं, कंपनी के कोर्ट रूल्स होते हैं 1959। मैं बता देता हूं फॉर्म 57 कहां लिखा है जी, कंपनीज। आपको अच्छे से पता होना चाहिए जी कि कंपनी का जो एक्ट है, कंपनीज एक्ट है 2013, इस एक्ट में रूल्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कंपनी एक्ट अपने आप में सफिशिएंट नहीं है, वो सारा का सारा एक्ट जो है वो रूल्स के बेस पर चलता है। हर चीज के क्या है, रूल्स हैं। तो ऐसी कंपनी के क्या है सर, कोर्ट रूल्स हैं, वहां पर ये फॉर्म प्रिस्क्राइब्ड है, फॉर्म 57। उसके बाद आता है आपके सामने एक liquidator final statement of account, liquidator final statement of account, कि किस तरीके से सेटलमेंट होती है, लिक्विडेटर किस तरीके से सेटलमेंट करके चलेगा। और एक छोटा सा टॉपिक और सीखेंगे आप, बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी। ये generally basically B list contributory, अभी आपको देखो इतना डिटेल में नहीं समझ में आएगा, लेकिन बी लिस्ट कॉन्ट्रीब्यूटरी का मतलब होता है कि किस शेयर होल्डर से कितना पैसा मंगवाया जाए, किस शेयर होल्डर से कितना पैसा मंगवाया जाए, कॉल किया जाए। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखो, सब समझ में आएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि कंपनी किस तरीके से अप्लाई करके चलती है। देखो जी, ये है एक कंपनी, कंपनी के डायरेक्टर्स, कंपनी के डायरेक्टर्स, ये कंपनी के डायरेक्टर्स बना देता हूं, ये लो जी, कंपनी के डायरेक्टर्स हैं ये। ये बेचारे क्या हो रहा है सर, ये देखो ये क्या कर रहे हैं, ये रो रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, रो रहे हैं। रोते रोते किसके पास गए, रोते रोते ये गए कोर्ट के पास। किसमें गए जी, कोर्ट में गए। और उन्होंने क्या बोला कोर्ट में कि we want to get liquidated, हमें बंद करा दो, हमारी हालत बहुत ज्यादा खराब हो गई है, हमें बंद करा दो।
कोर्ट ने क्या करा, कोर्ट ने, अब कंपनी कोर्ट में गई और कंपनी ने कोर्ट में जाकर क्या बोला कि जी हमें लिक्विडेट करा दो, ठीक है जी। अब कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट कभी भी कंपनी की ऐसे बात नहीं मानेगा। Court will not follow the words of the company, company की बात वो नहीं मानेगा। कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट एक पर्सन को अपॉइंट करेगा जिसको बोला जाता है जी ऑफिशियल लिक्विडेटर। क्या बोला जाता है जी, ऑफिशियल लिक्विडेटर बोला जाता है। कंपनी इसको क्या करेगी, कोर्ट क्या करेगा जी, उसे अपॉइंट कर देगा। अब बात आएगी सर ये ऑफिशियल लिक्विडेटर कौन होता है, ये आप लोग ही हैं सर, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। यहां पर आप लोगों का बहुत बड़ा रोल है। सीएस ही जनरली ऑफिशियल लिक्विडेटर होते हैं। CA ही कंपनी को इनकॉर्पोरेट भी कराते हैं और बंद भी कराते हैं। चालू भी कंपनी को CA ही कराता है और कंपनी को बंद भी CA ही कराता है, ठीक है जी। तो एक ऑफिशियल लिक्विडेटर को अपॉइंट कर दिया। अब बात आएगी सर ऑफिशियल लिक्विडेटर की रेम्यूनरेशन कौन पे करेगा, तो इसकी अगर मैं रेम्यूनरेशन की बात करूं तो ये कंपनी की कॉस्ट पर रहेगा, कॉस्ट टू द कंपनी. मतलब ऑफिशियल लिक्विडेटर को रेम्यूनरेशन वगैरह पे करना, सैलरी वगैरह पे करना, ये सब कंपनी का काम है। किसका काम है जी, कंपनी का काम है। अब आता है लिक्विडेटर। अब आप लोग आगे सामने, आप लोग क्या करोगे, आप लोग कंपनी से उसकी इंफॉर्मेशन मांगोगे, इंफॉर्मेशन मांगोगे about the company, information about the company. Obviously भाई देखो, आप लोगों को क्या पता कि कंपनी की क्या इंफॉर्मेशन है, कंपनी के बारे में आप मांगोगे तो सही भाई, आप अपनी डिटेल्स बताओ कि कितने आपके एसेट्स हैं, उनकी क्या रियलाइजेबल वैल्यू है, कितने आपकी लायबिलिटीज हैं, आपने किससे कितना लोन ले रखा है, कितना आपको क्रेडिटर्स को पे करना है, कितनी आपकी शेयर कैपिटल है, तो सारी इंफॉर्मेशन कंपनी से मांगोगे। और कंपनी के बिहाफ पे जो डायरेक्टर्स होते हैं कंपनी के, कंपनी के बिहाफ पे जो कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं वो एक स्टेटमेंट तैयार करेंगे, that is known as form 57। वो क्या तैयार करेंगे जी, फॉर्म 57 तैयार करेंगे। और फॉर्म 57 वो किसको पकड़ा देंगे जी, लिक्विडेटर को पकड़ा देंगे। फॉर्म 57 में कुछ नहीं होता है, it is the summary of the company, कि कंपनी की बैलेंस शीट की समरी होती है कि बैलेंस शीट की पोजीशन क्या है, कितने उसके एसेट्स हैं, कितनी उसकी लायबिलिटी है, कौन सा किससे लोन ले रखा है, मतलब एक बेसिक समरी होती है कंपनी की। वो समरी कौन तैयार करके देता है, वो कंपनी के डायरेक्टर्स तैयार करके देते हैं और किसको पकड़ा देते हैं जी, लिक्विडेटर को पकड़ा देते हैं। अब लिक्विडेटर के पास कंपनी की सारी इंफॉर्मेशन आ गई। अब क्या करेगा लिक्विडेटर, लिक्विडेटर ये फॉर्म 57 को भेज देगा किसको, क्रेडिटर्स को और शेयर होल्डर्स को फॉर देयर अप्रूवल।
लिक्विडेटर कंपनी की इंफॉर्मेशन को फॉर्म 57 को सेंड कर देगा टू द क्रेडिटर्स और share holder for their approval. Obviously उनसे अप्रूव कराएगा, वो कहेगा कि भाई आपकी कंपनी है, कंपनी किसकी है, क्रेडिटर्स और शेयर होल्डर्स की है, वो कहेगा कि आपकी कंपनी है, ये फॉर्म 57 तैयार किया है, चेक कर लो जी, ठीक है या नहीं, ठीक है जी। तो इस तरीके से वो क्या करेगा जी, शेयर होल्डर्स और क्रेडिटर्स को भेज देगा और शेयर होल्डर्स और क्रेडिटर्स जब ये अप्रूव कर देंगे फिर अपना लिक्विडेटर काम करना शुरू करेगा। कैसे काम करेगा? लिक्विडेटर का काम अब शुरू हो जाएगा, लिक्विडेटर एसेट्स को बेचना शुरू करेगा, लायबिलिटीज को पे ऑफ करना शुरू करेगा। तो ऐसे लिक्विडेटर थोड़े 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 धीरे धीरे करके काम शुरू कर देगा। जैसे मैंने आपको बताया कि कंपनी को बंद करना रातों रात का काम नहीं है, इसमें सालों लग जाते हैं, क्योंकि देखो एसेट है कंपनी का तो कोई एकदम से एसेट थोड़ी ना बिक जाएंगे। कंपनी अपना लैंड बेचना चाहती है, अपनी जमीन बेचना चाहती है, तो एकदम से जमीन थोड़ी ना बिक जाएगी, जमीन को खरीदार भी तो होना चाहिए। कंपनी अपनी मशीनरी को ऑक्शन कर रही है, मशीनरी को बेचना चाहती है, तो एवी थोड़ी ना मशीनरी बिक जाएगी, कोई खरीदार भी तो होना चाहिए। तो ये सब बिकवाने का काम किसका हुआ? ये सब बिकवाने का काम लिक्विडेटर का हो गया। तो जैसा कि लिक्विडेटर को टाइम लगता है, लिक्विडेटर को टाइम लगता है, सालों लग जाते हैं, तो लिक्विडेटर हर साल एक स्टेटमेंट तैयार करता है जिसको हम बोलते हैं liquidator annual statement of account. Liquidator क्या कर, तैयार करेगा जी, एक स्टेटमेंट तैयार करेगा हर साल, एनुअल नाम है इसका मतलब, हर साल लिक्विडेटर एक स्टेटमेंट तैयार करेगा जिसको नाम देंगे liquidator annual statement of account, जिसमें वो बेसिकली ये बताएगा कि उसने इस साल में कितने एसेट बिकवाए, कितनी लायबिलिटीज को पे ऑफ कर दिया, किसका कितना बैलेंस बचा हुआ है। ये हर साल लिक्विडेटर तैयार करेगा। आपको एनुअल स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट नहीं सीखनी, आपके लिए annual statement of account examination का पार्ट नहीं है। फॉर्म 57 आपको सीखना है, लेकिन एनुअल स्टेटमेंट आपको नहीं सीखना। और जैसे जैसे हर साल लिक्विडेटर ऐसे काम करता चला जाएगा तो एक टाइम ऐसा आएगा जब सारे असेट्स बिक जाएंगे, तो लिक्विडेटर क्या करेगा, एक बनाएगा statement that is known as liquidator final statement of account. Liquidator final statement of account, ये आपको सीखना है, ये आपके एग्जाम का पार्ट है कि एंड रिजल्ट क्या रहा। मतलब फाइनल स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट में अगेन वही चीज आ जाएगी कि कौन सा एसेट कितने का बिका और किस लायबिलिटी को कितने रुपए का पे कर दिया। That is your final statement of account. और once the final statement of account is prepared तो कंपनी हो जाती है बच्चे खत्म। और जब कंपनी खत्म हो जाती है तो कंपनी के ऊपर सील लग जाती है किस चीज की, वाइंड अप सील। कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट कंपनी के ऊपर एक ठप्पा लगा देगा, एक स्टैंप लगा देगा कि this company is now wind up. बताइए जी, ये प्रोसेस समझ में आया? सर ये प्रोसेस कहां लिखा है? ये कंपनी लॉ में लिखा है, कंपनी लॉ में लिखा हुआ है ये प्रोसेस, ठीक है। फाइनल लेवल आप लोग इसको पढ़ोगे अच्छे से डिटेल में इन थ्योरेटिकल मैनर, लेकिन प्रैक्टिकल करने के लिए, सारे स्टेटमेंट सीखने के लिए आपको यह पता होना चाहिए सर कौन सी स्टेटमेंट कहां बनती है और किसका क्या यूज है।
आई बात समझ, ठीक है। दोबारा देखो, देखो ये कंपनी है, कंपनी के, अब थोड़ा सा मैं स्पीड फास्ट रहेगी। कंपनी के डायरेक्टर्स रोते रोते किसके पास गए? कोर्ट के पास गए। और उन्होंने कोर्ट में जाके क्या बोला? उन्होंने कोर्ट में जाके बोला कि कोर्ट को, कोर्ट जी हमारी हालत हो गई है बहुत ज्यादा खराब, हमारे पास पैसे नहीं है, तो हमें कर दो लिक्विडेट। अब कोर्ट क्या करेगा? कोर्ट इसको लिक्विडेट करने के लिए एक लिक्विडेटर को अपॉइंट कर देगा। वो जनरली चार्टर्ड अकाउंटेंट होता है। वो लिक्विडेटर की कॉस्ट रहेगी टू द कंपनी, मतलब लिक्विडेटर को जो भी रेम्यूनरेशन सैलरी वगैरह पे करी जाएगी, कौन पे करेगा? कंपनी ही पे करेगी। फिर लिक्विडेटर का काम शुरू होता है। लिक्विडेटर सबसे पहले कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन मांगेगा। ऑब्वियसली भाई लिक्विडेटर को क्या पता कि कंपनी किस टाइप की है, क्या चल रहा है कंपनी में। तो वो डायरेक्टर जो होते हैं कंपनी के, वो एक फॉर्म 57 तैयार करके देंगे, दैट इज ना समरी। वो क्या होती है? समरी ऑफ Accounts, कि कंपनी के क्या सिचुएशन है, एक समरी तैयार करके देगा टू द लिक्विडेटर फॉर्म 57। अब क्वेश्चन आपके पास ऐसा एक छोटा मोटा सा क्वेश्चन आ सकता है कि सर फॉर्म 57 कौन बनाता है? तो आप आंसर क्या दोगे? फॉर्म 57 बनाता है कंपनी के डायरेक्टर्स। और फिर आएगा liquidator final statement of account कौन बनाता है? वो बनाता है कंपनी के लिक्विडेटर। ठीक है जी। तो फॉर्म 57 बनाकर डायरेक्टर सबमिट कर देंगे टू द लिक्विडेटर। अब लिक्विडेटर क्या करेगा? लिक्विडेटर इस फॉर्म को भेज देगा किसको? क्रेडिटर्स को और शेयर होल्डर को फॉर देयर अप्रूवल। और फिर क्या करेगा? जैसे ही अप्रूवल आ जाएगा तो लिक्विडेटर अपना काम शुरू कर देगा। हर साल एसेट को बिकवाएगा, लायबिलिटीज को पे ऑफ कराएगा, क्योंकि सालों साल का प्रोसेस है। तो लिक्विडेटर हर साल एक स्टेटमेंट बनाएगा, स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट बनाएगा कि कंपनी में कितना एसेट बिका, कितना कैश है, सारी चीजें बना के चलेगा। यह आपका कोर्स का पार्ट नहीं है। और जब सारी सिचुएशन हो जाएगी तो फाइनली कंपनी क्या बताए, लिक्विडेटर क्या बनाएगा, एक फाइनल स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट बनाएगा, जिससे यह पता लगेगा कि भाई एंड में किसको कितना पैसा मिलेगा। देखो सबसे एंड में किसको मिलता है जी, कंपनी के इक्विटी शेयर होल्डर्स को पैसा मिलेगा। तो यहां से फाइनल स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट से यही पता लगता है कि इक्विटी शेयर होल्डर को कितना पैसा एंड में मिला है। ठीक है, और जब ये सारा काम पूरा हो जाएगा तो कंपनी को ऑर्डर मिल जाता है from the court to get wind up. Company के पास ठप्पा लग जाता है किस चीज का, वाइंडिंग अप का। क्लियर है पॉइंट? हाँ जी, ये पॉइंट क्लियर है। चलिए, हाँ जी, तो ये एक हमारा प्रोसेस है कि किस तरीके से काम होता है। अगेन दोबारा मैं आपको बोल देता हूं, मैं कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन नहीं करा रहा, मैं आपको एक कंसेप्ट का ओवरव्यू दे रहा हूं, तो आप सिर्फ सुनते चलिए। अब बात आता है कि सर जो कंपनी होती है वो कंपनी किस तरीके से पेमेंट करती है। अब देखो एसेट बिकेंगे, अब एसेट बेचने के बाद कंपनी को क्या करना पड़ेगा, कंपनी को अपनी लाइबिलिटीज को पे ऑफ करना पड़ेगा। अब लाइबिलिटीज तो कंपनी की कई सारी है, जैसे कि कंपनी के इक्विटी शेयर होल्डर को भी पैसा मिलना चाहिए, कंपनी के प्रेफरेंस शेयर होल्डर को भी पैसा मिलना चाहिए, अनसिक्योर्ड लोन को भी पैसा मिलना चाहिए, सिक्योर्ड लोन को भी पैसा मिलना चाहिए, डिबेंचर होल्डर्स को भी पैसा मिलना चाहिए। ये सारे क्या है कंपनी के, क्या है जी, क्या है कंपनी की उधार है, कंपनी की लायबिलिटीज है। तो इन सबको पे ऑफ किस तरीके से किया जाएगा, किसको क्या पहले पे किया जाएगा, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये किस कहां से पता लगता है सर? कंपनीज एक्ट में लिखा है। देखो अब मैं आपको एक लाइन बना के दे रहा हूं, एक सीरीज बना के दे रहा हूं जो आपको लर्न करनी है कि सबसे पहले पेमेंट किसको हो रही है। यहां पर लाइन में खड़ा हो गया डिबेंचर होल्डर्स। डिबेंचर होल्डर्स के बाद कौन खड़ा हो गया जी? ये हो गया हमारा unsecured, unsecured loan. Unsecured loan के बाद कौन आ गया? अनसिक्योर्ड लोन के बाद आ गया हमारे पास preference share holders. Preference share holders के बाद कौन आ गया हमारे पास? इक्विटी शेयर होल्डर्स आ गए। तो ये आपकी एक लाइन है, debenture holders, unsecured loan, preference share holder और इक्विटी शेयर होल्डर। मतलब अगर मान लो कंपनी के पास सौ रुपए हैं, कंपनी के पास सौ रुपए हैं, तो सौ रुपए पे सबसे पहला हक किसका है? डिबेंचर होल्डर्स का है। फिर किसका है? अनसिक्योर्ड लोन वालों का है। फिर किसका है जी? शेयर होल्डर्स का होता है। और शेयर होल्डर में भी आपको पता है सबसे पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का होता है, फिर किसका होता है? इक्विटी शेयर होल्डर्स का होता है। ये एक बेसिक सा स्ट्रक्चर है। अब बात आती है कि सिक्योर्ड लोन का क्या करें। देखो जी, सिक्योर्ड लोन कभी भी लाइन में खड़ा नहीं होता। सिक्योर्ड लोन कभी भी लाइन में खड़ा नहीं होता। क्यों? क्योंकि उसके पास तो सिक्योरिटी ऑलरेडी ही है, उसके पास तो सिक्योरिटी ऑलरेडी ही है। एक केस बनाते हैं किस तरीके से, देखो जी बड़ा मजेदार सी चीज है। मान लो कंपनी ने बैंक से 1.5 लाख का लोन लिया, कंपनी ने बैंक से 1.5 लाख का लोन लिया और बदले में जो उन्होंने सिक्योरिटी रखवा रखी थी उसकी वैल्यू थी 2 लाख रुपए की, उसकी वैल्यू थी 2 लाख रुपए की। ठीक है, अब देखो लॉजिकली सोच के बताओ, जब ये सिक्योरिटी बिकेगी, जब ये पर्टिकुलर सिक्योरिटी बिकेगी तो कंपनी को इस सिक्योरिटी को बेचकर पहले सिक्योर्ड लोन को पे करना चाहिए या फिर इनमें बांट दो? पहले सिक्योर्ड लोन को पे करो या इनमें बांट दो? आंसर इज सर पहले सिक्योर्ड लोन को पे करो। पहले किसको पे करो? सिक्योर्ड लोन को, क्योंकि उसके पास तो सिक्योरिटी ऑलरेडी है। मान लो यहां पर उसने अपनी मशीनरी गिरवी रखवा रखी थी और मशीनरी बिकी है कितने रुपए की? 2 लाख रुपए की। तो अगर 2 लाख रुपए की कंपनी ने मशीनरी बेच दी है तो वो मशीनरी का जो पैसा आया है वो सबसे पहले सिक्योर्ड लोन को पे ऑफ करने के लिए यूटिलाइज किया जाएगा और उसके बाद जो पैसा बच जाएगा, अब देखो जैसे कि 1.5 लाख का लोन यहां पर पे हो गया लेकिन सिक्योरिटी बिकी थी 2 लाख की, तो कंपनी के पास जो 50,000 रुपए बच जाएंगे, ये जो 50,000 रुपए यहां से निकल के आए, उसके बाद कंपनी 50,000 रुपए का क्या करेगी? इस ऑर्डर में बांटेगी, इस ऑर्डर में डिस्ट्रीब्यूट करेगी, बांट देगी। बात समझ में?
ठीक है जी। अब दूसरा केस लेते हैं। मान लो लोन का अमाउंट था 1.5 लैक्स और सिक्योरिटी है 1 लाख रुपए की। सिक्योरिटी कितने की है? 1 लाख रुपए की। मतलब अब देखो बैंक ने गलती कर रही है, बैंक ने गलती कर रखी है, बैंक ने 1 लाख की सिक्योरिटी के अगेंस्ट पे 1,50,000 का लोन दे दिया, तो इसके मतलब बैंक को कहीं ना कहीं सफर करना पड़ेगा। यहां पर कैसे सफर करना पड़ेगा? जब ये 1 लाख की सिक्योरिटी बिकेगी तो सर इसका पैसा तो किसको पे ऑफ कर दिया जाएगा? सबसे पहले लोन को चुकाया जाएगा। लेकिन बात आती है सर अब ये जो बैंक था ये तो यहां पर उदास है। क्यों उदास है? ये कह रहा है कि मेरे 50,000 रुपए तो रह गए, मेरे 50,000 रुपए तो रह गए। तो कंपनी क्या कहेगी कि कोई बात नहीं, अगर रह भी गए तो आ जाओ जी यहां पर लाइन में, आ जाओ जी यहां पर लाइन में। अब मुझे बताओ मैं इसको लाइन में कहां पर डालूं, मैं उसको लाइन में कहां पर डालूं? क्या मैं डिबेंचर होल्डर से पहले डाल दूं? क्या मैं डिबेंचर होल्डर से पहले डाल दूं? Answer is no. कहां पर डालूंगा? मैं डालूंगा सर यहां पर अनसिक्योर्ड लोन के साथ ही ये बैंक भी खड़ा हो जाएगा। क्यों खड़ा हो जाएगा अनसिक्योर्ड लोन के साथ? क्योंकि सर 1 लाख रुपए तक का ही तो सिक्योर्ड था लोन, बाकी 50,000 रुपए का तो क्या है, एक तरीके से अनसिक्योर्ड लोन है। तो वो अनसिक्योर्ड लोन के साथ ही बैंक क्या करेगा जी, जाकर खड़ा हो जाएगा। तो जब पैसा बटेगा तो अनसिक्योर्ड लोन के साथ साथ इस बैंक को भी पैसा मिल जाएगा। बात समझ में आती है? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत डिटेल में जाऊंगा मैं इस चीज में, क्वेश्चंस करेंगे प्रैक्टिकली तो और समझ में आएगा, लेकिन ओवरव्यू से समझते चलो। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि सर सिक्योर्ड लोन कभी भी लाइन में नहीं खड़ा होगा, क्योंकि सिक्योर्ड लोन के पास तो क्या है, सिक्योरिटी है। जब भी वो सिक्योरिटी बिकेगी तो पहले सिक्योर्ड लोन को पे करा जाएगा, उसके बाद उसके बाद क्या करा जाएगा, इस कंपनी उस लाइन को फॉलो करेगी। अब एक क्वेश्चन आ सकता है, सर आपने <clears throat> अनसिक्योर्ड लोन से पहले डिबेंचर होल्डर्स क्यों डाल दिए? क्योंकि सर आपको थोड़ा बहुत बता दूं नॉलेज के लिए, डिबेंचर होल्डर्स के हमेशा क्या होता है सर, फ्लोटिंग चार्ज होता है। कंपनी लॉ में पढ़ा होगा आपने, दो तरीके, दो तरीके के चार्ज होते हैं, एक होता है फिक्स्ड चार्ज और एक होता है फ्लोटिंग चार्ज। फिक्स्ड चार्ज जैसे कि ये जो ये सिक्योर्ड लोन के पास था, ये क्या था, फिक्स्ड चार्ज, मतलब when a particular asset is pledged that is known as fixed charge. तो यहां पर एक पर्टिकुलर मशीनरी प्लेज थी तो वो क्या था, फिक्स्ड चार्ज था। लेकिन when all the assets are pledged, when all the assets are pledged that is known as floating charge. तो हमेशा फिक्स्ड चार्ज को प्रायोरिटी पहले मिलती है, तो इसलिए सिक्योर्ड लोन को प्रायोरिटी सबसे पहले मिली, उसको अलग ही कर दिया। और फ्लोटिंग चार्ज का मतलब क्या हुआ सर, कोई भी एसेट बिकेगा तो पहले किसको पूछा जाएगा, डिबेंचर होल्डर्स को पे ऑफ किया जाएगा, उसके बाद अनसिक्योर्ड लोन एंड कंपनी के जो मालिक हैं वो बाद में आएंगे, जिसमें भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर पहले आते हैं। स्ट्रक्चर क्लियर है?
ठीक है जी, अब एक छोटी सी चीज, अब एक छोटी सी चीज समझना, इसको थोड़ा रब करता हूं यहां पर मैं। देखो जी, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट या फिर वर्कर्स, मुझे बताओ सरकारी डिपार्टमेंट या वर्कर्स। अगर मान लो कंपनी ने गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के ड्यूज पे नहीं करे या किसी वर्कर को वेजेस नहीं पे करी, तो उसको मैं लाइन में कहां खड़ा करूं? सोच के बताओ, क्या मैं उसको डिबेंचर होल्डर के साथ खड़ा कर दूं, क्या मैं उसको अनसिक्योर्ड के साथ खड़ा कर दूं, क्या मैं प्रेफरेंस के साथ खड़ा करूं, क्या मैं इक्विटी के साथ खड़ा करूं? बात आएगी सर ना तो गवर्नमेंट के पास कोई सिक्योरिटी है, ना ही वर्कर के पास कोई सिक्योरिटी नहीं है, सिक्योरिटी है। तो काफी सारे बच्चों के दिमाग पे क्या आएगा, सर उसको तो अनसिक्योर्ड लोन के साथ खड़ा कर दो। लेकिन बच्चे अगर मैंने अनसिक्योर्ड लोन के साथ गवर्नमेंट ड्यूज और वर्कर्स को खड़ा कर दिया तो सर वर्कर के साथ बहुत नाइंसाफी हो जाएगी। हमारे देश का कानून ऐसी गलती अलाउ नहीं करेगा। वो क्या आएगा कि वर्कर सबसे पहले हैं, गरीब लोग सबसे पहले हैं और सरकार सबसे पहले, गवर्नमेंट सबसे पहले अपने ड्यूज मांगेगी। तो हमेशा गवर्नमेंट के ड्यूज प्लस वर्कर की वेजेस अगर आउटस्टैंडिंग है तो वो लाइन में सबसे पहले आ जाती हैं, वो लाइन में सबसे पहले आ जाती हैं। और इनको क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है जी प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स। क्या बोला जाता है? प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स। आएंगे अभी डिटेल में। तो अब लाइन का ऑर्डर समझो। लाइन का ऑर्डर क्या कहता है सर, कंपनी जब भी पैसा पे करने की बारी आएगी कंपनी की, तो सबसे पहले प्रेफरेंशियल क्रेडिटर्स को पे कर दो, जिसमें गवर्नमेंट के ड्यूज हैं और वर्कर्स हैं। उसके बाद डिबेंचर होल्डर्स, उसके बाद अनसिक्योर्ड लोन, फिर प्रेफरेंशियल होल्डर और फिर इक्विटी शेयर होल्डर। और सिक्योर्ड लोन तो लाइन में खड़ा ही नहीं है, वो अलग से हो जाएगा। लेकिन अगर सिक्योर्ड लोन की सिक्योरिटी होती है कम, तो फिर सिक्योर्ड लोन का जो अनसिक्योर्ड पोर्शन, जो लोन का अनसिक्योर्ड पोर्शन होता है, वो अगेन अनसिक्योर्ड के साथ लाइन में जाकर खड़ा हो जाएगा। और अगर सिक्योर्ड लोन की जो सिक्योरिटी होती है वो ज्यादा की बिक जाती है, तो एक्स्ट्रा जो प्रोसीड्स होती है वो इसी ऑर्डर में क्या हो जाएंगी बच्चे, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी। बात समझ में आती है? हाँ जी, थोड़ी थोड़ी बात समझ में आती है। चलो, तो आज का जो Demo Lecture है उसको मैं, हाँ जी, उसको मैं यहीं पर ही एंड करूंगा। मैं और ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, इतना ही आपको भी समझना है। मेन कंटेक्स्ट क्या था? मेन कंटेक्स्ट आपको ये समझना था कि क्या आपको मेरा पढ़ाने का तरीका समझ में आ रहा है, क्या आपको मैं किस तरीके से पढ़ा रहा हूं वो चीज क्लियर हो रही है, ठीक है। तो ये चीज आपको थोड़ा अच्छे से जाननी है, ठीक है। तो इसी तरीके से बड़े मजे के साथ हम अपने सब्जेक्ट को, Advanced Accounting को कवर करके चलेंगे। और I am damn sure sir आपको बहुत ही मजा आने वाला है। You will feel very entertaining. देखो, खाली एंटरटेनमेंट हो तो भी कोई फायदा नहीं है, आपको एंटरटेनमेंट के साथ साथ पूरी नॉलेज मिलेगी।
फुल नॉलेज मिलेगी एंड एग्जामिनेशन अप्रोच मैं हमेशा फॉलो करके चलता हूं। तो नॉलेज अपनी जगह है और एग्जामिनेशन अप्रोच अपनी जगह है। आपको एट द एंड जाके एग्जाम को क्लियर करना है तो मैं एग्जाम पे पूरा पूरा ध्यान दूंगा, पेपर पे पूरा पूरा ध्यान दूंगा, पैटर्न पे पूरा पूरा ध्यान दूंगा, प्लस आपको साथ साथ अच्छी अच्छी नई नई बातें भी बताता चला जाऊंगा। ठीक है जी, चलिए, तो आई होप सो आपको मेरी सारी इंफॉर्मेशन क्लियर हुई होगी, ये Demo Lecture भी समझ में आया होगा। तो सर जल्दी से जल्दी अपने आप को इस कोर्स के लिए एनरोल करा लीजिए। सर किसी की वेट मत कीजिए, करियर आपका है, एनरोल करा लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए सो दैट ज्यादा से ज्यादा लोगों तक मैं अपनी लेक्चर्स को पहुंचा सकूं। ठीक है जी, चलिए जी, पहले जो मैंने इंफॉर्मेशन आपको बताई है सारी क्लासेस के बारे में, उसको बड़े ध्यान से समझ लेना। कोई भी क्वेरी होती है तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपनी डिटेल्स दूंगा। वैसे मैंने अभी डिटेल्स आपको उसमें फ्लायर में भी बताई दी है, तो वहां से भी देख सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में मेरी डिटेल्स है। कोई भी क्वेश्चन हो माइंड में, फील फ्री टू आस्क। बिल्कुल भी सर गलत जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लेना, फील फ्री टू आस्क, खुल के पूछिए, मैं आपको बताऊंगा। ठीक है जी, चलिए फिर, thank you very much, bye bye.